BANKING LAW NOTES by Desi LLB. तो अब करेंगे promissory note क्या होता है, ठीक है। Page number 28। Promissory note word से ही पता लग रहा है, प्रॉमिसरी मतलब प्रॉमिस करना, ठीक है। ऐसा नोट जिसमें प्रॉमिस किया गया है कुछ पेमेंट के लिए। तो पहले डेफिनेशन देखते हैं। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट के सेक्शन 4 के अकॉर्डिंग यह एक इंस्ट्रूमेंट है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। ये तीन तरह के नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, promissory note, bill of exchange, promissory note, bill of exchange और चेक। तो उनमें से एक टाइप का इंस्ट्रूमेंट है ये, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, जो कि राइटिंग में हो, इन राइटिंग, ओके। इसमें एक एक्सेप्शन है, बैंक नोट और करेंसी नोट होते हैं ना हमारे, NOTES होते हैं दस रुपये के, ए, आपके पचास रुपये के, सौ रुपये के जो करेंसी NOTES होते हैं, ये इंक्लूड नहीं होते, थोड़ा एक्सेप्शन है इसमें, ठीक है। हालांकि promissory note जैसे ही होते हैं पर ये एक्सेप्शन है। इन राइटिंग होगा, लिखित में होगा, ठीक है। उसके बाद कंटेनिंग अनकंडीशनल, इसमें कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अंडरटेकिंग टू पे, मतलब अंडरटेकिंग मतलब प्रॉमिस टू पे, वचन, इसमें वचन होगा देने का, प्रॉमिस करना होगा पेमेंट के लिए। सर्टेन सम ऑफ मनी, जो सम ऑफ मनी होगी सर्टेन होगी, ये सर्टेन होती है, सीधे सीधे अमाउंट लिखा होगा कितना है, ये नहीं है कि ऑल द मनी और सम मनी, ऐसे नहीं होगा, ठीक है। सर्ट मनी जो होगा वो सर्टेन होगा कितना अमाउंट है, ठीक है। ओनली टू सर्टेन पर्सन, जिसको दिया जा रहा है वो भी आदमी सर्टेन हो, आप आइडेंटिफाइबल हो, आइडेंटिफाई कर सके हाँ यह व्यक्ति है, या फिर उस सर्टेन पर्सन के ऑर्डर पे, ठीक है, वो जिसको भी जिसके लिए भी ऑर्डर करे, या फिर बियरर हो, ठीक है, जो उसको होल्ड करता हो, जिसके कब्जे में हो वह promissory note, ठीक है। और अगली उसमें डेफिनेशन में अगली कंडीशन है signed by the maker, maker के उस promissory note पे साइन भी होनी चाहिए, ठीक है। तो promissory note होता कैसा है देखो जरा देखते हैं ऐसे। अब promissory note ए ने बी को दिया है, तो इसमें लिखेगा I promise to pay B rupees hundred, ठीक है, और ऑर्डर, ठीक है। तो इसका मतलब ये प्रॉमिस कर रहा है पे करने के लिए बी को हंड्रेड रुपीज़ या फिर बी के ऑर्डर पे किसी और को, ठीक है। ये हो गया promissory note. तो जो डेफिनेशन में जो हमने देखे थे पॉइंट्स, ये सारे वही एसेंशियल पॉइंट्स में आ जाते हैं, ठीक है। उसमें बस एक एक्स्ट्रा और जुड़ जाएगा बाद में। तो देखते हैं एसेंशियल्स क्या क्या हैं। एसेंशियल्स हैं कि इन राइटिंग, राइटिंग में होना चाहिए, लिखित में होना चाहिए, नॉट ओरल, मुँह जबानी वाला नहीं चलेगा। राइटिंग में कैसे पेंसिल से भी काम चल जाएगा, लिखा हुआ हो, इंक से प्रिंट हो, या फिर टाइप किया गया हो, या फोटो कॉपी हो, या फिर कोई और मोड हो जिससे कि वर्ड्स जो हैं लिखे जा सकें, रिप्रेजेंट किए जा सकें, रिप्रोड्यूस किए जा सकें, उनसे भी काम चल जाएगा, ठीक है। कोई पर्टिकुलर फॉर्म नहीं है कि हाँ जी कोई वर्ड प्रॉमिस ही उसमें इंक्लूड करना हो, आप लिख सकते हो I shall pay, I will pay, okay. ज़रूरी नहीं है कि वर्ड प्रॉमिस ही यूज़ किया जाए, ठीक है। तो language used clearly show intention to give undertaking, जो लैंग्वेज यूज़ की गई है वो सीधे क्लियरली शो करनी चाहिए, बस इंटेंशन क्या है, और कि इंटेंशन ये है कि प्रॉमिस कर रहे हैं पे करने के लिए, बस ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका, ठीक है। तो इसमें क्या जो इंटेंशन जो है, है प्रॉमिस जो किया जा रहा है, अंडरटेकिंग मतलब प्रॉमिस ही होता है, पेमेंट करने की अंडरटेकिंग, पेमेंट करने की प्रॉमिस, ये एक्सप्रेस होनी चाहिए, क्लियर क्लियर होनी चाहिए, एकदम साफ कि हाँ पे करना है। कैसे, जैसे ऐसे लिख दिया जा सकता है कि I shall pay rupees five hundred on demand, ठीक है, या फिर सीधे rupees five hundred to be paid on demand, तो सीधे सीधे एक्सप्रेस प्रॉमिस है, सीधा सीधा साफ साफ लिखा हुआ है। केवल not mere acknowledgement of indebtedness without promise to pay, ऐसे नहीं चलेगा कि बस ये बस स्वीकार कर रहे हैं हाँ कि मुझे देना है, प्रॉमिस नहीं कर रहे कि हाँ मैं पैसे पेमेंट करूँगा, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। मियर एक्नॉलेजमेंट, उसको बस कि आपके पास उधार है उस आदमी का आपको देना है, कि इस बात को केवल स्वीकार करना ये इनफ नहीं है। जैसे केवल ये लिख दिया A I owe to you rupees five hundred, A आपका मेरे ऊपर पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का उधार है, तो ये promissory note नहीं होगा, ठीक है, इसमें कोई प्रॉमिस नहीं की गई पेमेंट करने की। या फिर I am accountable to you, मैं आपके प्रति जिम्मेदार हूँ, तो ये भी कोई प्रॉमिस नहीं है, बस एक्नॉलेजमेंट है, ठीक है। या फिर I am bound to pay, तो ये भी promissory note नहीं है। या फिर लिख दिया I am liable to you, इसमें भी कोई प्रॉमिस नहीं है, तो ये promissory note नहीं है। ये अनकंडीशनल होना चाहिए, मतलब not subject to any condition, इसमें कोई ऐसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। जैसे आपने कोई कंडीशन लगा दी ऑन विनिंग the case कि मैं अगर केस जीत गया तब मैं आपको पेमेंट करूँगा, तो ये promissory note नहीं हुआ। या फिर लिख दिया कि ऑन अराइवल ऑफ ट्रक, जैसे आपको कोई ट्रक आएगा कि आप बोले कि जब मेरा सामान ट्रक से आ जाएगा, ऑन अराइवल ऑफ ट्रक, जब ट्रक यहाँ पहुँच जाएगा तब मैं आपको पेमेंट करूँगा, तो ऐसा भी कोई, ये भी promissory note की कैटेगरी में नहीं आता। जैसे कि आप लिख दो promise to pay if X pays me, ये कंडीशन लगा दी इसमें, अगर एक्स मुझको पे करेगा तब मैं आपको पे करूँगा, तो इसमें भी कंडीशन लगा दी गई है, तो ये क्या कहते हैं promissory note नहीं होगा, क्योंकि promissory note में कंडीशन नहीं होती, ये अनकंडीशनल होता है। अमाउंट जो होना चाहिए वो सर्टेन होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। जैसे रुपीज़ फोर हंड्रेड क्लियर है तो ये promissory note में आ जाएगा। लेकिन आपने लिख दिया सम मनी, कुछ पैसा, तो ये promissory note ही ऑल अदर सम, ये भी कोई सर्टेन अमाउंट नहीं है कितना सम होगा। या फिर आपने सम लिख दिया उसके साथ एक और अनसर्टेन चीज़ लिख दी कि ऑल फाइन, अब ये भी कोई सर्टेन अमाउंट नहीं है, ठीक है, तो ये promissory note में नहीं आएंगे।
पेमेंट जो की जाएगी पैसे की की जाएगी केवल, ठीक है, money only, something other than money no. तो मनी के अलावा कोई और, जैसे आपने बोल दिया मैं तुम्हें पार्टी दूँगा, I promise to give party to you, तो ये भी promissory note नहीं है। या फिर मनी के एडिशन में कुछ और चीज़ लिख दी तो भी promissory note नहीं है। जैसे आपने लिख दिया I will pay money and party, तो मनी के साथ साथ पार्टी कर दी, तो क्या कहते हैं, कोई मनी के अलावा कोई चीज़ लिख दी तो ये promissory note नहीं होगा। सेक्शन 18 जो कहता है अगर अमाउंट जो है बोथ वर्ड्स और फिगर्स में हो और उसमें कोई डिस्क्रिपेंसी हो, कन्फ्यूजन हो, तो क्या कहते हैं, वर्ड्स वाला प्रिवेल करेगा। इस पॉइंट को समझते हैं। जैसे आप एक कोई promissory note है, उसमें लिखा है I promise to pay B, एक फिगर्स में लिखा हुआ है रुपीज़ हंड्रेड और वर्ड्स में लिखा हुआ है रुपीज़ हंड्रेड। अब मान लो डिस्क्रिपेंसी कैसे आ जाती है, जैसे कोई कोई अपना वन को ऐसे लिखता है हंड्रेड में, ऐसे उसकी, उसकी बजाय वो ऐसे हो गया, तो ये हल्का सा नाइन लगने लगा, ठीक है, तो यहाँ पे कन्फ्यूजन हो गया। तो ऐसे कन्फ्यूजन में जो वर्ड्स में लिखा हुआ जो अमाउंट है वही माना जाएगा, ये वाला नहीं माना जाएगा जहाँ डिस्क्रिपेंसी हो, ठीक है, कन्फ्यूजन हो। पार्टी जो हो जिसको दिया जा रहा है अमाउंट जो है वो सर्टेन होनी चाहिए, ठीक है, रीजनेबल सर्टेनिटी हो कि हाँ पता लग जाए यही आदमी है, ये पर्टिकुलर पर्सन है, उसका जैसे नाम लिखा हुआ किसी आदमी का तो पता लग जाएगा हाँ ये वही पर्सन है, या फिर वो किसी ऑफिस का होल्डर हो, किसी पोजीशन पे हो, जैसे किसी कंपनी का चेयरमैन हो तो उसमें लिखा है promissory note में I promise to pay chairman of X Y Z company, तो उस कंपनी के चेयरमैन को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो ऐसे सर्टेन होना चाहिए वो आदमी। अगर बियरर को पे, पेएबल है, बियरर मतलब जिसके भी कब्जे में है वो promissory note जो है, जिसके भी हाथ में है वो नोट जो है, तो उसमें सर्टेनिटी रिक्वायरमेंट अप्लाई नहीं होती। लेकिन एक चक्कर है इसमें, ये जो बियरर को जो ऐसे नोट दिए जाते हैं वो केवल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही इशू कर सकती है NOTES जो बियरर को पेएबल हों, ठीक है। जैसे हमने एग्जाम्पल में भी देखा था, तो एग्जाम्पल सॉरी डेफिनेशन में देखा था, एक्सेप्शन है बैंक NOTES और करेंसी NOTES, ये promissory notes की डेफिनेशन में नहीं आते, ठीक है। तो जो बीरर को पे हों NOTES वगैरह जो हैं वो RBI, reserve bank of India और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशू करती है, और ये बैंक NOTES होते हैं, करेंसी NOTES होते हैं, जैसे हमारे 500 का नोट हो गया, 10 रुपये का नोट हो गया, ये ऑल्दो ये सिमिलर होते हैं promissory note के, लेकिन ये promissory note के अंडर नहीं आते, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा नोट पे लिखा होता है गवर्नर के साइन वगैरह होते हैं, मान लो 10 रुपये का नोट है तो उस पर लिखा होता है I promise to pay bearer rupees one hundred, फिर नीचे गवर्नर के साइन हो गए, ठीक है। अब नोट पे चेक कर लेना।
अगली उसमें एसेंशियल है, ये साइन होना चाहिए, मेकर, मेकर के साइन होने चाहिए इस पर promissory note पे। अभी promissory note है, इस पर लिखा है I promise to pay B rupees one hundred, ठीक है। इसके बाद ये मेकर जो है, ए जो है, उसके साइन भी ज़रूरी है, ठीक है। अगर एजेंट ऑथराइज्ड है साइन करने के लिए तो एजेंट भी साइन कर सकता है मालिक की जगह, ठीक है, प्रिंसिपल की जगह। और अगर पर्सन इलिटरेट है तो उसके अंगूठे से भी, अंगूठे के निशान से भी काम चल जाएगा, थंब इंप्रेशन से काम चल जाएगा, ठीक है। अब होता ऐसा है कि हमने आपने promissory note तो बनवा लिया, लेकिन अगर आपने उसकी रजिस्ट्री डिपार्टमेंट जो होता है गवर्नमेंट का, वहाँ पे आके स्टाम्प नहीं करवाया उसको, ठीक है, तो वैलिड तो होगा वो, लेकिन वो लीगली बाइंडिंग, बाइंडिंग नहीं होगा जो पे करने वाली पार्टी है उसके ऊपर, ठीक है। तो विदाउट स्टाम्प वैलिड है, लेकिन क्या कहते हैं, बाइंडिंग नहीं है, आप उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले पाओगे अगर वो पे नहीं करेगा। तो हालाँकि जब promissory note बना, बनवा, बना रहे हैं तो शुरुआत में क्या कहते हैं, स्टाम्प की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, stamp from beginning not necessary. उसे अगर आपको उस टाइम वैलिड रहेगा, लेकिन अगर उसे आपको बाइंडिंग कराना है दूसरे के ऊपर, क्या कहते हैं, ऐसा बन जाए कि आप अगर वो पे नहीं करे तो आप उसके खिलाफ कोई एक्शन ले सकें, बाइंडिंग कराना है तो आप स्टाम्प ड्यूटी वगैरह पे करके पेनल्टी के साथ उसको स्टाम्प करा सकते हैं, तो वो लीगली बाइंडिंग हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार क्विक समरी देख लेते हैं इसकी। तो promissory note क्या हुआ, जिसमें प्रॉमिस की जाती है कुछ पेमेंट करने के लिए। डेफिनेशन क्या थी, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के सेक्शन फोर में इसकी डेफिनेशन दे रखी है। वह इंस्ट्रूमेंट जो राइटिंग में हो, bank note currency note exception है, कंटेनिंग अनकंडीशनल, इसमें कोई कंडीशन ना होनी चाहिए, ठीक है। अंडरटेकिंग टू पे, प्रॉमिस करना किसी पेमेंट के लिए, सर्टेन सम, अमाउंट बिल्कुल सर्टेन होना चाहिए, टू सर्टेन पर्सन या फिर उसके ऑर्डर पे या फिर बीआरआर पे, तो पर्सन भी सर्टेन होना चाहिए जिसको पेमेंट की जा रही है, और मेकर के साइन होनी चाहिए, जो इस promissory note को बना रहा है उसके साइन होनी चाहिए। एसेंशियल्स में भी यही आ जाता है कि राइटिंग में हो, ओरल में ना हो, पेंसिल वगैरह इंक टाइप, टाइप वगैरह सबसे चल जाएगा, कोई पर्टिकुलर फॉर्म की ज़रूरत नहीं है, वर्ड प्रॉमिस की ज़रूरत नहीं है। बस मेन चीज़ क्या है, इंटेंशन क्लियरली शो होनी चाहिए कि हम प्रॉमिस कर रहे हैं पे करने के लिए, ठीक है। ये अंडरटेकिंग है टू पे, अंडरटेकिंग मतलब प्रॉमिस है पे करने के लिए, प्रॉमिस जो है एकदम एक्सप्रेस होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए, जैसे I shall pay amount rupees five hundred is to be paid, ठीक है। केवल एक्नॉलेजमेंट कर लेना कि हाँ मेरे ऊपर उधार है, इससे काम नहीं चलेगा, पे करने का प्रॉमिस भी ज़रूरी है, ठीक है। और ये अनकंडीशनल होनी चाहिए, इसके अंदर कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए, जगह के on winning the case, case जीतने पे या फिर ट्रक आने पे, ऐसा ऐसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। अमाउंट जो है एकदम सर्टेन होना चाहिए, जैसे सीधे ये रुपीज़ फोर हंड्रेड लिखा हुआ है, अनसर्टेन नहीं होनी चाहिए कि सम मनी, ऑल मनी या ऑल फाइंस वगैरह, ये सब नहीं होनी चाहिए। पेमेंट जो होगी केवल पैसे की होगी, किसी और चीज़ की नहीं होगी, ठीक है। और अगर वर्ड्स और फिगर्स में डिस्क्रिपेंसी कन्फ्यूजन है तो वर्ड्स वाला प्रिवेल करेगा, वर्ड्स वाला माना जाएगा, ठीक है।
पार्टीज जो हो सर्टेन हो, रीजनेबल सर्टेनिटी हो, जैसे नाम से सीधे सीधे पता लग जाएगी आदमी कौन है, या फिर किसी होल्डर ऑफ ऑफिस किसी पोजीशन पे हो, जैसे चेयरमैन, इससे पता लग जाएगी। बियरेबल वाले जो होते हैं इंस्ट्रूमेंट promissory note, वो क्या कहते हैं, केवल आरबीआई और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही इशू कर सकती है, जो हमारे करेंसी नोट होते हैं, और ये इस डेफिनेशन से एक्सेप्शन में आते हैं, ये promissory note के अंडर नहीं आते, हालांकि उनके सिमिलर हैं, ठीक है। उसके बाद promissory note पे साइन होनी चाहिए मेकर के, एजेंट भी साइन कर सकता है, अगर इलिटरेट है तो क्या कहते हैं उसका थंब इंप्रेशन चल जाएगा। अगर आपने स्टाम्प नहीं कराया तो वैलिड तो है, लेकिन आप उसके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाओगे, और लीगल एक्शन लेना है तो वहाँ पे स्टाम्प करा लिया जाए, ठीक है। हालांकि स्टाम्प बिगनिंग में ज़रूरी नहीं है, बाद में आप अगर बाइंडिंग कराना है लीगली बाइंडिंग, तो आप बाद में स्टाम्प ड्यूटी पेनल्टी के साथ पे कर सकते हैं और वो लीगली बाइंडिंग हो जाएगा जो पेइंग पार्टी है, मेकर है promissory note का, ठीक है। अगर ये BANKING LAW की पूरी आपको PDF वगैरह अगर आप इसमें इंटरेस्ट लेने, लेने के लिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा या फिर कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अगला टॉपिक जो करेंगे हम बिल ऑफ एक्सचेंज करेंगे, ये नेक्स्ट वीडियो में।